वेल्कम टू ध्वनिस कीचन आज मैं कच्चे आम की चटनी की रेसिपी शेयर करूंगी ये चटनी बहुत ही जल्दी बन जाती है और इसे हम फ्रिज में थोड़े दिन के लिए स्टोर भी कर सकते हैं चटनी बनाने के लिए मैंने एक कच्चा आम लिया है सबसे पहले हम इसके छिलके निकालेंगे अब हम इसे घीस लेंगे मैंने इस चटनी में घुड यूज किया है तो मैंने पहले सही घुड को चौप करके रख दिया है तो ये चटनी में अच्छे से मिक्स हो जाएगा अब इसमें से घुटली रह गई है तो ये हाफ कप जितनी कच्छी आम है इसे मैंने एक बाउल में ले लिया है अब इतनी ही अमाउंट में हाफ कप गुड हम इसमें एड करेंगे वन फॉर टीस्पून नमक हाफ टीस्पून लाल मिर्च पाउडर हाफ टीस्पून जीरा पाउडर आप लाल मिर्च और गुड अपने टेस्प के हिसाब से ज्यादा या कम ले सकते हैं आप इसमें जैगरी के बदले शुगर भी यूज़ कर सकते हैं अब इसे अच्छे से मिक्स कर ले तो इसमें से पानी छूटने लगेगा और इसमें सारे मसाले अच्छे से मिक्स हो जाएंगे तो ये चटनी तयार है मैंने इसे एक बाउल में निकाल लिया है आप इसे एर टाइट कंटेनर में बंद करके थोड़े दिन के लिए फ्रीज में भी स्टोर कर सकते हैं